नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक एडमिन जो है कैसे ऐड कर सकते हैं। अगर आप किसी को अपना फेसबुक एडमिन बनाना चाहते हैं और आपको बनाना नहीं आता है तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा नाम जान लीजिए, मैं हूं मुकेश, आप सभी दोस्तों का अपने YouTube channel technical world MJ channel पर स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में नोटिफिकेशन का बेल दबाना ना भूले ताकि हमारी आने वाली ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना फेसबुक पेज ओपन कर लेना है। जिस पेज को आप जो है किसी को एडमिन बनाना चाहते हैं वो पेज ओपन कर लेंगे। यहाँ पर मैंने अपना पेज, चलो हम इसको साइन ओ कर देते हैं, स्विच कर देते हैं। यहाँ पर हमारा आप पेज देख पा रहे हैं ए टू जेड मूवीज़ करके, ये हमारा फेसबुक पेज आ चुका है। अब आपको करना क्या है दोस्तों, एडमिन बनाने के लिए आपको सिंपली सा क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं मैनेज पेज, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा मैनेज पेज। आपको आना करना क्या है दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्रोफेशनल डैशबोर्ड, आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है। जैसे गाइस आप इस पे प्रोफेशनल मोड पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का इंटरफेस नज़र आता है। आपको करना क्या है, नीचे की तरफ आना है और नीचे आना है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे पेज एक्सेस, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है पेज एक्सेस, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा जो पेज का अभी फ़िलहाल एडमिन है ये है। अगर आप एक्स्ट्रा जोड़ना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऐड न्यू का बटन आ रहा होगा, आपको क्या करना है, ऐड न्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करते हो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर ऐड न्यू का ऑप्शन आ चुका है। आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर आपको सारी चीज़ें पढ़ लेनी है। पढ़ने के बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों उस व्यक्ति को सर्च करना है आपको फेसबुक पे, जिस व्यक्ति को आप एडमिन बनाना चाहते हैं। तो चलिए हम यहाँ पर अपना एडमिन का नाम सर्च कर लेते हैं। जैसे ही हमने एडमिन का नाम सर्च किया दोस्तों, यहाँ पर बहुत सारे आ गए। तो आपको जो लगे आपका एडमिन ये है तो आप उस पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं आप उस व्यक्ति का नाम आ गया है। अब ये क्या-क्या एडमिन जो है यूज़ कर सकता है, content, message, community activity, ads. और ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप फुली कंट्रोल देना चाहते हैं उस व्यक्ति को तो इस पर क्लिक कर देंगे, अदरवाइज़ आप इसे छोड़ देंगे। उसके बाद आपको गिव एक्सेस के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही गिव एक्सेस के ऊपर क्लिक करते हैं, ये आपसे यहाँ पर पासवर्ड मांगेगा, आपको पासवर्ड डाल देना है और यहाँ पर कंफर्म कर देना है। जैसे ही आप इसे कंफर्म करते हैं, वो जो आप जिसे आपने एडमिन बनाया है, यहाँ पर देख सकते हैं ये इकतीस दिन के लिए जो है उसके पास रिक्वेस्ट चली गई है। इकतीस दिन के अंदर अगर आप वो एक्सेप्ट कर लेता है तो अच्छी बात है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मोबाइल की स्क्रीन पर। तो यहाँ पर आप, तो दोस्तों मैं अभी आपको दिखाता हूँ फेसबुक पर जो हमने उसे add admin बनाया है, यहाँ पर हमें आ चुका है। यहाँ पर आप दिखा देता हूँ मैं, यहाँ पर ये देखिए मुकेश झा, यहाँ पर ए टू जेड मूवीज़ का जो पेज है हमने जो वो दिया था। आपको करना क्या है, उसके बाद रिव्यू इनवाइट पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना है, फिर एक्सेप्ट कर देना है। उसके बाद आप जो है इस पेज के एडमिन बन जाएंगे। यहाँ पर स्विच now करेंगे, यहाँ पर आपका पेज जो है ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं switching to A to Z movie, यहाँ पर हमारा फेसबुक पेज ओपन हो रहा है। जैसे ही ओपन होता है मैं अभी आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पेज का जो है अब ये हमारे हाथ में आ चुका है। अब इस पे हम कुछ भी डाल सकते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने फेसबुक का पेज का एडमिन बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं।
हमारी ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर हमें कमेंट करके बताएं। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं या पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी आने वाली ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।